हेलो काईस मैं हूँ ख्याली और आज एक सेकंड क्या मेरे अकाउंट से पैसे कट गये एटियम से पर मैं तो आपके सामने खड़ी हूँ कैसे चाह सकते पैसे ट्रांजक्शन भी हो गया जी हाँ यह आपके साथ भी हो सकता है अब आप सोच रहे होंगे कि बिना एटियम से पैसे विज्ड्रॉ करे या ना कोई ट्रांजक्शन करे आपके काउंट से पैसे कर से कट सकते है मैं बताती हूँ इस टेकनिक को कहते हैं कार्ट क्लोनिंग जहां आपके कार्ट का एक डुपलिकेट कार्ट बन जाता है और कोई और उस टुपलिकेट कार्ट को यूज़ करके आपके अकाउंट से पैसे निकाल लेता है अब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि कैसे होती है कार्ट क्लोनिंग और इनसे बचा कैसे जाए अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि आपका कार्ट तो आपके पास है और ना तो आपने अपनी कार्ट की डिटेल कीज़ी से शेयर करी है तो अमाउंट कैसे कट सकते है मैं आपको बताती हूँ दरसल ATM स्लोट मशीन में एक कार्ट स्किमर लगा दिया जाता है वही कार्ट स्किमर आपके पूरे कार्ट को रीड कर लेता है जब आप पैसे निकाल कर ATM से जा चुके होते हैं तो कार्ट स्किमर से आपकी पूरे कार्ट डिटेल को कॉपी करके एक टूपलिकेट कार्ट में ट्रांस्फर कर दिया जाता है अब मैं आपको बताऊंगी कि इस card cloning technique से बचा कैसे जाए जब भी आप पैसे withdraw करने जाए तो हमेशा नजर रखे card की slot की तरफ अगर आपको slot bulky लग रहा है या loose लग रहा है तो अपना card insert ना करे ATM slot machine के उपर एक light जलती है अगर वो light आपको चली होई नहीं दिखी तो इसका मतलब वो slot skimmer है कभी-कभी कुछ card skimmers इतने भी advance में होते कि वो आपके ATM pin को भी track कर सके तो इसका निकाला है kloner ने कोई दूसरा तरीका ATM pin को trace करने के होते हैं दो तरीके कभी-कभी वो एक fake keypad लगा देते हैं जब आप उस fake keypad पे अपना pin type करते हैं तो वो कर लेते हैं आपके pin को trace और दूसरा टेक्निक यह होता है कि hidden cameras को आपके machine के आसपास लगा दिये चाते हैं और वो इतने छोटे होते हैं कि वो आप देख भी नहीं सकते हैं ATM pin type करते वक्त आप अपने हाथों से keypad को cover कर सकते ताकि वो camera में भी ना capture हो पाए तो आप चाहे जितनी भी जलबाजी में क्यों ना हो इन बातों का सरूर रखे ध्यान अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरा Facebook पेज लाइक कीजिए और मेरा YouTube चानल Watch Your खयाल को सब्सक्राइब कीजिए Thanks for watching